अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ घर के सिले हुए कुछ लेडीज़ ड्रेसेस के बहुत ही यूनिक एंड बहुत ही stylish designs शेयर करने वाली हूँ, जिसको फॉलो करके जिससे आप एटलीस्ट आइडिया ले सकते हैं। अगर आपको स्टिच करने हैं घर पे कपड़े तो इसको फॉलो करते हुए आप एक बहुत ही stylish एंड कंफर्टेबल ड्रेस घर पे रेडी कर पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे मैंने कुछ ड्रेसेस ले लिए हैं जो बिल्कुल घर के स्टिच हुए में हैं। मैं, मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि यहाँ पे हमने कैसे स्टिच किए हैं। जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं डेफिनेटली उसकी कटिंग एंड स्टिचिंग भी आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पे सबसे फर्स्ट जो शर्ट है वो देख लेते हैं। इसके नेक पे इस तरीके से पट्टी लगाई है और पट्टी के ऊपर जो सिलाइयाँ लगाई हैं वो डिफरेंट कलर के कपड़े की लगाई हैं, कलर की लगा, धागे की लगाई हैं और उसके बाद ये डिज़ाइन बनाया है। और स्लीव्स के आगे ये देखें इस तरीके से सीढ़ी लेस लगा ली है और बीच में बॉर्डर की एक पट्टी लगा ली है और फ्रंट पे आगे बेल लगा ली है। और स्लीव्स नीचे जो चाक पे हमने देख सकते हैं यहाँ पे जो बॉर्डर की एक पट्टी है वो लेके उसके अंदर बेल दे के इस तरीके से चाक पे डिज़ाइनिंग कर ली है। तो दोनों तरफ चौक पे इसी तरीके से हमने लगा ली है ये बेल और पट्टी। ऑल ओवर ये जो ड्रेस है बहुत ज़बरदस्त रेडी हो गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट ड्रेस भी हमारा बहुत ज़्यादा stylish है। और यहाँ पे देखिए इसके गले पे दरमियान में पाइपिंग की है और साइड पे पट्टी लगा दी है। उसी तरह डिफरेंट कलर के धागे की सिलाइयाँ लगाने के बाद और साइड पे बेल भी दी है इसमें। और सिंपल इस तरीके से पट्टी इसके साथ अटैच करने के बाद बीच में पाइपिंग कर ली है डिफरेंट कलर के कपड़े की। तो ये सिंपल गोल सा जो नेक था वो बहुत ही stylish सा रेडी हुआ है। और ऑल ओवर जो जो स्लीव्स हैं वो बड़े stylish से इसके बनाए हैं हमने, देख सकते हैं। यहाँ पे आगे चुन्नट्स दे के पट्टी लगाई है और बीच में यहाँ पे इस तरीके से सीढ़ी लेस लगा के ऊपर नीचे बेल की एक जो बॉर्डर की जो पट्टियाँ थी वो काट के ऊपर नीचे डिफरेंट कंट्रास्ट में लगा दी हैं। और फ्रंट पे जो है वो थोड़ा सा लूज स्टाइल में बनाए हैं, आगे चुन्नट्स दे के फिटिंग दे दी है पट्टी लगा के। बॉटम पे भी जो बॉर्डर है वो अटैच किया है सीढ़ी लेस लगा के और उसके जो नीचे है वो भी हम लोगों ने जो लेस है वो लगा ली है। तो ऑल ओवर ये ड्रेस भी बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही stylish सा रेडी हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट शर्ट में आ, हमने क्या किया है। नेक्स्ट शर्ट में हमने सिंपली जो प्लेन कपड़े प्लेन कपड़ा ले लिया है उसकी स्ट्राइप्स काट के इसमें इस तरीके से लगाई हैं कि जिससे ये जो शर्ट है वो बहुत ज़्यादा stylish हो गई थी। सबसे पहले इस तरीके से जो स्क्वायर शेप में एक बॉक्स बना लिया था पट्टी के और पट्टी का, और उसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पे बेल दी है ब्लैक कलर की। और साइड पे इस तरीके से देख सकते हैं आप किस स्टाइल में हम लोगों ने जो स्ट्राइप्स हैं प्लेन कपड़े की वो लगाई हैं।
ऑल ओवर ये जो ड्रेस है और स्लीव्स में अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखें नेक पे जो हमने लगाई है इसकी, नेक पे भी सिंपल पट्टी के अंदर सीढ़ी लेस ले के लगा के उस पट्टी को कमीज़ के ऊपर अटैच कर दिया है और साइड्स पे इस तरीके इस स्टाइल में स्ट्राइप्स जो थी वो लगा दी हैं दोनों तरफ। और जो नीचे एक स्ट्राइप जो है वो स्ट्रेट लगा दी है, उसके नीचे आप टसल्स भी लगा सकते हैं। स्लीव्स पे देखें किस तरीके से बेलें लगाई हैं और सीढ़ी लेस लगा के इस तरीके से स्लीव्स की डिज़ाइनिंग की है। तो ऑल ओवर बॉटम पे भी नीचे कमीज़ के वो भी वो लेस लगा ली है। तो ऑल ओवर ये शर्ट भी बहुत stylish रेडी हुई थी। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट जो शर्ट है हमने वो अनरखा स्टाइल में बनाई है और इस तरीके से इसकी जो डोरियां हैं वो भी जो नॉर्मल जिस जिससे जिस कॉटन थ्रेड से हम लोग स्टिच करते हैं उसी की बनाई हैं। ये जो बॉर्डर था हमारा इसके अंदर से एक पट्टी ये ना निकाल ली थी हमने कट करके, उसी की ये अनरखा स्टाइल बनाया है। बारीक पट्टी जो लगाई है अलग से नहीं ली है, वो इसके बॉर्डर के अंदर से ही लगाई है। और ऑल ओवर ये जो ड्रेस है बहुत ज़बरदस्त रेडी हुआ है, देख सकते हैं। नेक्स्ट इसका जो दुपट्टा है उसके सिंपल जो कॉर्नर्स पे इस तरीके से टसल्स बना के लगा लिए हैं कॉटन थ्रेड के। तो ये सिंपल सा दुपट्टा भी बहुत ज़्यादा stylish बन गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं ड्रेस। नेक्स्ट ड्रेस के ऊपर इस तरीके से ये डिज़ाइनिंग हुई भी थी जकाट में, तो हमने उसका कट वर्क कर दिया उसी स्टाइल में जिस स्टाइल में ये डिज़ाइन बना हुआ था राउंड शेप में। तो हमने सेम उसको कट वर्क करके उसके एक एक कट पे मोती और एक कट पे ये टसल बना के लगा लिया है कॉटन थ्रेड का। और ऑल ओवर ये जो दामन है वो कुछ इस तरीके से बन गया था, बहुत ज़्यादा stylish लग रहा था। अगर आपके इस तरीके से कटिंग नहीं भी हुई हुई है या डिज़ाइन इस तरीके से नहीं भी बना हुआ शर्ट पे, तो आप सिंपल राउंड शेप का जो कटवर्क है वो इस तरह बना के बीच में टसल और मोती इस तरीके से लगा के अपना दामन क्रिएट कर सकते हैं। और स्लीव्स के आगे भी इसी तरीके से राउंड शेप में कटवर्क बना के उसके जो कट में है वो एक एक मोती लगा लिया है। तो ऑल ओवर ये जो शर्ट थी वो बहुत ज़बरदस्त रेडी हुई है। गले पे भी एक बड़ा सा टसल बना के लगा लिया था। इसके जो दुपट्टा था उसके जो पल्लुओं पे भी इसी तरह बड़े बड़े कटवर्क बने हुए थे, तो उसको भी हमने कट करके कटवर्क बना लिया और वहाँ पे भी सेम इसी तरीके से एक कट में मोती और एक कट में टसल लगा के और उसके पल्लू भी रेडी कर लिए थे। इस तरीके से अगर आपका कटवर्क नहीं भी बना हुआ तो आप, मैं आपको अपने चैनल में बहुत तरह के कटवर्क बनाना, स्टिच करना, कट करना सिखा चुकी हूँ। नहीं देखी है वीडियोस तो ज़रूर देखिएगा जाके, तो ख़ुद से भी क्रिएट कर सकते हैं एक प्लेन दुपट्टे पे इस तरीके से बना के, तो बहुत ही stylish सा आपका दुपट्टा भी रेडी हो जाएगा। दुपट्टे पे थोड़े बड़े कटवर्क थे तो ये बड़े स्टाइल में बनाए हैं तो ये बहुत अच्छे लग रहे थे।
तो ऑल ओवर ये हमारे जो ये ड्रेस भी था वो बहुत ज़बरदस्त रेडी हुआ था। सारे ड्रेसेस मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिए हैं। आप तो अपनी सर्दियों के, गर्मियों के किसी भी ड्रेस पे ये डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। यहाँ तक वीडियो देखिए, वीडियो पसंद आई है लाइक के बिना बिल्कुल मत जाइएगा। कौन सा डिज़ाइन आप स्टिचिंग कटिंग सीखना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।